सूरत सिटी क्राइम ब्रांच ने हिमाचल प्रदेश से सूरत और नवसारी में चरस सप्लाई करने वाले आरोपी को दबोच लिया और आरोपी तीन वारदातों में फरार भी था। सूरत क्राइम ब्रांच की टीम ने आरोपी को गिरफ्तार कर कानूनी कार्यवाही की है और शहर को नशे नशे से मुक्त कराने के लिए सूरत पुलिस की ओर से कड़ी कार्यवाही की जा रही है। फिर सूरत और नवसारी में ड्रग्स की मात्रा भेजने वाले आपूर्तिकर्ता को पुलिस ने गिरफ्तार कर कानूनी कार्यवाही की है। आरोपी उत्सव रमेश भाई संघानी, शांताबेन उर्फ शीतल रमेश भाई कालूभाई संघानी ने पिछले 26 अप्रैल को डुमस लग्जरी ट्रेड हब से गिरफ्तार कर 2.34 लाख रुपए की ड्रग्स जब्त की गई थी। पुलिस ने इनके पास से 235 ग्राम 620 एमएल चरस जब्त की है। साथ ही नवसारी स्थित उनके आवास की जांच के दौरान वहां से 2.34 लाख की चरस भी मिली। इसीलिए रमेश भाई कालूभाई संगानी और दर्शन रमेश भाई संगानी को गिरफ्तार कर लिया गया है। हिमाचल प्रदेश से पुलिस की जांच के आदेश पर चरस लाया था, ये खुलासा किया गया था। आरोपियों ने हिमाचल प्रदेश से चरस मंगवाई थी और इस अपराध में सूरत क्राइम ब्रांच की टीम ने चरस की खेप सप्लाई करने वाले नीरव अरुण भाई पटेल को गिरफ्तार कर लिया है। उसके खिलाफ सूरत में एक और नवसारी के जलालपुर थाने में दो अपराध दर्ज है। साथ ही आरोपी को दिसंबर 2021 में हिमाचल में चरस के एक जत्थे के साथ पकड़ा गया था और हिल फिलहाल वह जमानत पर बाहर है।